कोई भी भोग भोगने के बाद, कोई भी भोग भोगने के बाद तुरंत अरुचि सी पैदा तो होती ही है। अरुचि पैदा होती है वही हमें उसकी असत्यता बताती है, उसमें सार नहीं है ये बताती है। पर हम लोग है ना उस पर ध्यान नहीं देते, बार बार गिरते रहते। खाना भी हम आपको कहें ना, जिस पानी पूरी के लिए लोग मरते हैं या जिस जो भी आपको टेस्ट में, उसको आप आधा किलो की क्वांटिटी में खा के बताओ, तो उबान सी आ जाएगी। पर फिर भी टेस्ट के लिए आदमी को स्वाद में तो ठीक है, पर कोई भी भोग भोगने के बाद ऐसा कौन मनुष्य है जो ये कहे कि उसको उबान ना आई हो? बोलो, सहमत हो मेरी बात से? उसमें ऊर्जा खत्म ना हुई हो, उसमें चिड़चिड़ापन ना आया हो, मैं सही हूं? चिड़चिड़ापन ना आया हो, ऐसे हाथ ऊपर करो, हंड्रेड परसेंट आता है। और यही उसकी असारता है। आप अभी यहां बैठे हो, आपको आनंद है, पर अगर आप किसी भोग को भोगने के बाद सोचेंगे ना, आपको चिड़चिड़ चिड़चिड़ सी होगी, ऊर्जा खत्म सी लगेगी, एनर्जी लॉस लगेगी। ऐसे उसमें क्या ही आनंद है बताओ। तो ये है ना, मन को समझाना चाहिए। ये विषयों की जो है वो दंश है, ये सब एक एक दंश है जो हम अनजाने में उन दंशों को सहते हैं और हम अपने आप का विवेक, अपनी शक्ति, अपनी ऊर्जा, अपनी उन्नति सब कुछ गंवाते हैं, पर फिर भी हम लोग जागते नहीं हैं। हम क्योंकि विषयों के कीड़े बनकर रहना चाहते हैं। तो जहर तो उसमें सबसे बड़ा भरा पड़ा है। तभी तो कुछ उम्र के बाद पति पत्नी के भोग भोगने के बाद भी आदमी को वैराग्य आता है। उस समय भी आपको लगता है कि कितनी एनर्जी लॉस हो गई, कितना चिड़चिड़ापन आ गया। होता है कि नहीं होता? होता है। सहमत हो आप लोग मेरी बात से? सहमत हो? तो ये उसकी असारता ही है। खैर, अगर जिस भी व्यक्ति को ऐसे बार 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 गिरते रहने की आदत हो, उसे खुद को सज़ा देनी चाहिए। सज़ा भी ऐसी कड़ी देनी चाहिए कि दोबारा याद करें। जैसे हमने बड़ा पाव करेले की चटनी, पानी पूरी गौमूत्र के साथ, आदमी को दिमाग से ही निकल जाएगा ना। अगली बार जब भी वो सामने आएगा, वो चीज़ भी सामने आएगी। आसक्ति कहाँ से बचेगी? मिट जाएगी। तो जब भी कोई भोग भोगने की आदत सी पड़ जाए तो सामने सज़ा देनी चाहिए स्वयं को। जब कड़े से कड़ी सज़ा मिलेगी तो मन अपने आप ठिकाने आ जाता है।
जीवन को खुशनुमा रखना है, जीवन को आनंदित रखना है, प्रसन्न रखना है, तो विषयों का आनंद नहीं, भक्ति के आनंद से रखा जाए, वास्तविक आनंद। जब आप सो जाते हो तो कौन सा विषय होता है आपके पास? क्या आनंद में नहीं होते हो? सबसे ज़्यादा तो तब होते हो, है कि नहीं? सोने में कौन सा सुनते हो गाना, कौन सा भोग भोगते हो, कौन सी पानी पूरियाँ खाते हो, कुछ भी नहीं करते हो। सबसे ज़्यादा खुश आप तभी हो। तो विषयों से उपरामता होती है तभी वास्तविक आनंद की प्राप्ति होती है। पर हम लोग आनंद के लिए खोज करते हैं, भटकते हैं, फिर इधर से उधर से उधर से उधर से आनंद लेते हैं। अगर आनंद किसी चीज वस्तु में होता तो सोने के बाद आपको आनंद नहीं मिलता, पर सच्चा आनंद मिलता है, बिना किसी पराधीनता वाला आनंद मिलता है। तो पराधीनता रहित होकर आनंद लेने की आदत पड़ जाए तो आप आसमान में उड़ोगे, बिंदास, फ्री, पराधीन सपने से। विषयों की भी तो पराधीनता है ना। पराधीन, हमें पराधीन गुलाम बने रहना हमें पसंद है।